चलिए अब हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री narendra modi जी के वादों को जरा उनका आकलन कर लेते हैं। तो क्या-क्या वादे किए उन्होंने 2014 में लोकसभा, लोकसभा चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव के दौरान जो उन्होंने जनता से वादे किए, बड़े-बड़े वादे, बड़े ढोल पीट के वादे किए, लेकिन उनका हुआ क्या आप सबको मालूम है। फिर भी एक-एक करके देखते हैं कि उनके क्या-क्या वादे थे। तो उन्होंने वादा किया, और ये पहले से भी था, भाजपा का बड़ा जबरदस्त जो है ये वादा रहा, अनुच्छेद 370, जिसको धारा 370 बोलते हैं, धारा नहीं बोलते उसको, ये धारा सही शब्द नहीं है, क्योंकि संविधान के जितने भी प्रावधान हैं उन्हें अनुच्छेद कहा जाता है, धारा नहीं कहा जाता। धारा आम जो कानून है उसमें कहा जाता है, जैसे आईपीसी के अंतर्गत है या सीआरपीसी या सीपीसी के अंतर्गत है या और जो कानून है, लेकिन संवैधानिक जो भी प्रावधान है उन्हें अनुच्छेद कहा जाता है, इंग्लिश में आर्टिकल बोलते हैं। तो आर्टिकल 370 या अनुच्छेद 370, इसको खत्म करने का वादा था। आर्टिकल 370 कश्मीर से जुड़ा हुआ एक आर्टिकल है जो हमारे संविधान में है। उसमें कश्मीर के साथ हमारा विलय किस तरह से है, उसके साथ हमारे संबंध किस तरह से हैं, वो सारी चीजों की व्याख्या की गई है। तो ये बड़ा ढोल पीट पीट के कहते थे, भाजपा कहती थी कि हम अनुच्छेद 370 को खत्म करेंगे। किया क्या? माननीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार के दौरान भी बड़ा वादा किया गया था, उसके बाद में खूब ढोल पीटते रहे। अब 4 साल इनके भी चले गए, narendra modi जी के भी, लेकिन वादा पूरा किया? अब तो इन्हें ध्यान भी नहीं है, अब तो ये उसकी बात भी नहीं करते। इसके अलावा राम मंदिर, अगर राम मंदिर बना देंगे तो फिर इलेक्शन काहे पे लड़ेंगे, चुनाव काहे पे लड़ेंगे? ये तो इनका ऐसा मुद्दा है जिसपे हिंदू मुस्लिम जो बाइफर्केशन है उसे करके हिंदू और मुस्लिमों में बांट के पूरे देश को ये लड़ाई लड़ते हैं। तो राम मंदिर ना बना है ना बनेगा, और ये केवल एक मुद्दा रहेगा ताकि बीजेपी की सर, बीजेपी इस पर इलेक्शन लड़ सके। वो इनके विषय में एक बड़ी अच्छी वो भी है, बड़े कमेंट करके लोग कहते भी हैं, आप लोगों ने सुना भी होगा कि मंदिर यहीं बनाएंगे पर तारीख नहीं बताएंगे। ये जरूर कहते हैं मंदिर यहीं बनाएंगे पर तारीख नहीं बताएंगे। क्यों भैया, बताते क्यों नहीं? और मामला जब सुप्रीम कोर्ट में है तो आप जानते हैं जब तक कोई भी मसला माननीय अदालत के समक्ष है, उसके सामने है, उस पर कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई सरकार, कोई अधिकारी, कोई मंत्री, कोई व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। और सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत ये राम मंदिर का मसला राम जन्मभूमि का मसला इस समय है, जो भी कुछ होगा वहीं से होगा, उससे पहले नहीं होगा। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये 2019 के चुनाव से पहले कुछ नहीं होगा और उसके बाद भी कुछ नहीं होगा, केवल वादा ही वादा है और कुछ नहीं है, क्योंकि मुद्दा है, इसी पे तो इन्हें इलेक्शन लड़ना है, इसलिए ये वादा ही रहेगा। अब आ जाए हम अच्छे दिन। अच्छे दिन का वादा किया था माननीय मोदी जी ने, किसके अच्छे दिन आए भाई? किस गरीब के, किस आम आदमी के, किस नौकरी पेशा व्यक्ति के, किस साधारण जनता के, किसके अच्छे दिन आए? लोगों के रोजगार छिन गए नोटबंदी में और जीएसटी के जो इन्होंने हथौड़ा मारा है लोगों के सिर पे देके, उससे लगभग 5 करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार हो गए। रोजगार देने की बात यह कर रहे थे, उससे इतने लोग बेरोजगार हो गए। तो किसके अच्छे दिन आए? हां, अच्छे दिन आए हैं मेहुल चौकसी के, अच्छे दिन आए हैं विजय माल्या के, अच्छे दिन आए हैं ललित मोदी के, अच्छे दिन आए हैं नीरव मोदी के, और अच्छे दिन आए हैं विक्रम कोठारी के। सारे के सारे देश का पैसा लूटकर देश से फरार हो गए और सरकार ने ही उन्हें भगाने में मदद की है बाकायदा। तो अच्छे दिन उनके आए, आम जनता के अच्छे दिन नहीं आए। ये वोट मांगते हैं आम जनता से और काम करते हैं इन बड़े-बड़े उद्योगपतियों के लिए। अच्छे दिन आए अंबानी के, अच्छे दिन आए अडानी के, अच्छे दिन आए अरबपतियों खरबपतियों के, जिनके पास आज की तारीख में इस देश की लगभग 73% प्रॉपर्टी जो संपत्ति है वो देश के मात्र 1% लोगों के हाथ में है। 73% प्रॉपर्टी 1% लोगों के हाथ में और 67 करोड़ लोगों के पास मात्र 1% जो प्रॉपर्टी है। ये हाल है। अच्छे दिन उनके आए हैं, अच्छे दिन उनके आए हैं जिनके अरबों खरबों रुपए के लोन सरकार ने माफ कर दिए। तो अच्छे दिन उनके आए हैं। आम जनता के अच्छे दिन नहीं आए, किसान के अच्छे दिन नहीं आए, मजदूर के अच्छे दिन नहीं आए। किसान को वादा किया ना, एक और भी वादा था इन्होंने जो किसान से किया कि हम किसान की फसल को, किसान की फसल का उसकी लागत से दुगना मूल्य देंगे। तो दिया क्या? 4 साल हो गए, दुगना मूल्य, उसका 1.5 गुना मूल्य दिया क्या? नहीं दिया। 1.5 गुना मूल्य किसका? लागत का। तो लागत माना अगर 10,000 है तो 15,000 उसका होना चाहिए 1.5 गुना। और जो लागत है उसमें अभी ये देने की बात कर रहे हैं इस बजट में, लेकिन उसमें क्या कर रहे हैं, जो स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट है उस रिपोर्ट के अनुसार उसके कुल लागत जो C2 जिसे उन्होंने कहा है, C2 में जैसे जो किसान की मेहनत जितना भी उसमें वो खरीद के जो भी माल लगाता है, चाहे बीज हो या खाद हो या पानी हो, वो प्लस उसकी अपनी मेहनत प्लस उसकी जमीन का जो एक रेंट है, ये सब मिला के जो सी टू बनता है उस पे उसकी लागत का डेढ़ गुना होना चाहिए। और आज की तारीख में अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो गेहूं जो लगभग साढ़े सत्रह सौ रुपए क्विंटल के हिसाब से आज है, सरकार के हिसाब से एग्जैक्ट में शायद सत्रह सौ पैंतीस के लगभग शायद है, तो उस पे जो दे रहे हैं हम वो तो उसकी लागत भी नहीं है। उसकी लागत ही अगर हम सी टू के हिसाब से देखें तो वो लगभग बाईस सौ रुपए के लगभग आती है और उसके हिसाब से लगभग तैंतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल गेहूं का भाव उसका होना चाहिए, एमएसपी उसका होना चाहिए। लेकिन दिया नहीं दिया, पर आंकड़ों में हेरफेर करके वो सारा का सारा कर रही है, उसके हिसाब से नहीं चल रही जिसके हिसाब से इन्होंने वादा किया। इन्होंने वादा किया था स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार डेढ़ गुना देंगे उसकी लागत का, नहीं किया। ये वादा इनका झूठा। जो वादा मोदी ने खूब ढोल पीट पीट कर किया और उनके जो सहयोगी हैं, उनके जो हनुमान हैं रामदेव, उन्होंने भी खूब ढोल पीट पीट कर किया कि जो काला धन है विदेशों से उसे वापस लाएंगे। कितना काला धन? काला धन भी इतना कि हर किसी व्यक्ति के खाते में, देश के व्यक्ति, हर व्यक्ति के खाते में पंद्रह से बीस लाख रुपए तो ऐसे ही आ जाएंगे। इतना काला धन है। लेकिन चार साल बीत गए, लाने की तो बात दूर है, लोगों के खाते जो खुल गए खुल गए उसके बावजूद भी एक पैसा उनके अकाउंट में नहीं आया। और इसके साथ साथ आज उस पर बोलते भी नहीं है। वही रामदेव जो आज की तारीख में व्यापारी बन गया, उसी रामदेव की एक शब्द भी मुंह से नहीं निकलता अब काले धन के ऊपर। आज की तारीख में तो पूरा बनिया बैठा बना हुआ बैठा है, वो पूरा का पूरा व्यापारी बन गया है। सिर्फ कोलगेट का उसका जो दंत कांति है उसका वो करेगा, सरसों के तेल का वो करेगा, सारे के सारे जो अब कॉस्मेटिक्स है उनका प्रचार करेगा, उस पर नहीं बोलेगा काले धन पे। ये रामदेव का हाल है और यही इनके जो है बाकी और वादों का हाल है। इसके अलावा अगर हम वादा देखें इनका, इनके जो वादे हैं उसमें देखें, इन्होंने कहा 24 घंटे बिजली देंगे। दी क्या 24 घंटे बिजली? भ्रष्टाचार खत्म करने की बात है, किया भ्रष्टाचार खत्म? बहुत लेटेस्ट रिपोर्ट है भ्रष्टाचार के ऊपर, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो देख रही है ये भ्रष्टाचार के विषय में दुनिया भर में क्या हाल हो रहा है, उसमें हम और नीचे चले गए और हमारी जो स्थिति है और बुरी हो गई। हर साल 2015, 2016, 2017 हर साल लगातार हम नीचे आते चले जा रहे हैं। तो भ्रष्टाचार में और भ्रष्ट होते चले जा रहे हैं। और ये जो मैंने अभी आपको बताया, मेहुल चौकसी है, ललित मोदी है, नीरव मोदी है, ये विजय माल्या है। विजय माल्या तो इन्हीं की मदद से बना, जो बीजेपी ने उसे वोट दिए तभी तो राज्यसभा में विजय माल्या पहुंचा। और इसके अलावा विक्रम कोठारी और ना जाने कितनी, अभी कल ही मैंने देखा कि 390 करोड़ रुपए का एक और घोटाला हुआ है।
वो भी निकल के एक बैंक में आया है। तो इस सारे के सारे जो घोटाले हैं लगातार हो रहे हैं, तो भ्रष्टाचार लगातार बढ़ता चला जा रहा है। बस इतनी ही बात हो गई है भ्रष्टाचार के विषय में कि जो काम पिछली सरकारों में हजार रुपए में होता था, इनके यहां वो दो हजार में हो रहा है। सिर्फ इतना फर्क पड़ा है, तो भ्रष्टाचार बढ़ा है, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हुआ। इसके अलावा इनके जो वादे हैं, दो करोड़ लोगों को, दो करोड़ बेरोजगार नौजवानों को हर साल, पूरे पांच साल में नहीं कहा इन्होंने, पांच साल में तो दस करोड़ लोगों को रोजगार देना था इन्हें, इनके हिसाब से। और मोदी जी को किसी ने कहा नहीं था कि वादे करो आप, उन्होंने अपने आप किए वादे दिखाने के लिए कि वही इस देश के सबसे बड़े कर्णधार हैं, वही इसके जो है मुक्तिदाता हैं, वही इसकी सारी गंदगी को दूर करेंगे, वही एक अपने आप को जो सब कुछ करने वाले एक कल्याणकारी व्यक्ति बनकर आए, तो उन्होंने तो वादा किया था। तो दो करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष रोजगार देने की बात इन्होंने कही, जो इन्होंने एक दो हज़ार पंद्रह में राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था बनाई बेरोजगारों के लिए रोजगार देने के लिए, उसमें चार करोड़ अब तक रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और मात्र ढाई लाख लोगों को इन्होंने रोजगार दिए हैं, मात्र ढाई लाख लोगों को रोजगार दिए हैं। और नोटबंदी और जीएसटी से इन्होंने लगभग पांच करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया। ये इनका रोजगार देने का हाल है। और इतना ही नहीं, जो जो सर्विसें पहले से निकाली हुई थी, जो वैकेंसीज थी, उनको भी खत्म कर दिया। और हर दिन ये जितनी भी वैकेंसीज हैं सरकारी स्तर पर उनको खत्म करते चले जा रहे हैं और सबको ठेके पर देते चले जा रहे हैं। ठेके का मतलब है कि लोगों को बेरोजगार बना देना।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।